Hi everyone, welcome back to Unexplored Literature. इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं sem3 के AECC course Environmental Science Theory into Practice 1 के यूनिट नंबर सेवेंथ, जो कि लास्ट यूनिट है इसकी, human communities and the environment. तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से वो कर लीजिए and also give your feedbacks at the end of the video. Now let's start the topic. हमारी यूनिट नंबर सेवेंथ है human communities and the environment. इसके सब टॉपिक्स हैं human population growth, resettlement and rehabilitation of development project, and environmental philosophy, environmental communication and public awareness. इसमें हम कुछ, अ, केस स्टडीज़ हैं जो उनको डिस्कस करेंगे। तो जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है that is impact of population explosion. मतलब कि अगर बहुत ज़्यादा जनसंख्या हो जाए तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है सारी जो कंडीशंस हैं उनके ऊपर। सबसे पहला इम्पैक्ट है ऑन हेल्थ, कि अगर लोग ज़्यादा हो जाएंगे तो हाउसिंग प्रॉब्लम्स होंगी, हाउसिंग प्रॉब्लम्स के साथ पेड़ कटेंगे एंड वो सारी चीज़ें। पेड़ कटेंगे तो फिर ग्लोबल वार्मिंग होगा, तो इससे क्या होगा, हमारी एक हेल्थ के ऊपर ही प्रॉब्लम आ जाएगी at the end. Then is social condition, कि लोगों को रोज़गार नहीं मिल पाएगा। फिर अगर लोगों को रोज़गार नहीं मिलेगा तो वो इल प्रैक्टिसेस करेंगे, जैसे कि चोरी डकैती ऐसे ऐसे काम करेंगे, ये काम करेंगे तो पूरी सोसाइटी का जो स्ट्रक्चर है वो बिगड़ जाएगा। तो इससे होंगी सोसाइटल कंडीशन में problem. Then is economic condition. Economic condition में क्या आएगा, बेरोजगारी होगी, ज़्यादा लोग होंगे, ज़्यादा लोग बेरोजगारी में रहेंगे तो गरीबी और ये जो स्टारवेशन है ये प्रॉब्लम्स आके फिर वही चोरी डकैती, मतलब सारी चीज़ें हैं जो इंटरलिंक्ड है एक दूसरे से। अगर एक कुछ भी हो रहा है तो उसके साथ चार प्रॉब्लम्स अपने आप आ जा रही है। तो हमें इन सारी प्रॉब्लम्स हैं जो उनका सोल्यूशन निकालना है, तो उसके लिए अपनी जो पॉपुलेशन है उसको मैनेज करना होगा। Now our next topic is carbon footprint. Carbon footprint का मतलब होता है कि आपने टोटल कितनी ग्रीन हाउस गैसेज हैं जो वो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली प्रोड्यूस की हैं एक लाइफ साइकिल के अंदर में। ये एक प्रोडक्ट के तौर पे, ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे या फिर इंडिविजुअल तौर पे किसी भी तरीके से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इससे हमें मेजर तरीके से पता चलता है कि भैया क्लाइमेट चेंज है जो वो कैसे हो रहा है। इसमें transport, waste, offset, recycle, gas, इन सारी चीज़ों को जो है वो कैलकुलेट किया जाता है और फिर हम एक टोटल निकालते हैं कि भैया इतना कार्बन फुटप्रिंट है इस पर्टिकुलर आदमी का या फिर इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का, इस देश का, किसी भी तरीके से उसको मेजर किया जा सकता है। तो जहां हम देखते हैं ह्यूमन और नेचर के कॉन्फ्लिक्ट की, तो ऐसे बहुत सारे ग्रुप्स भी रहे हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है to preserve the nature, biodiversity. तो उसमें सबसे पहला है चिपको मूवमेंट। यहाँ पे मैंने गलती से कावेरी वाटर डिस्प्यूट का जो कंटेंट है वो लगा दिया है, तो I am really sorry. I will tell you about Chipko movement. Chipko movement में क्या था कि लोगों ने पेड़ों को हग कर लिया था, चिपक गए थे पेड़ों के साथ कि भैया इनको अगर काटोगे तो उससे पहले आपको हमारी लाश से होकर गुजरना पड़ेगा। तो इस तरीके का डेडिकेशन था लोगों के अंदर to save the trees. Then उसी के सिमिलर एक था अप्पिको मूवमेंट।
अप्पिको मूवमेंट कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था वेस्टर्न घाट्स के अंदर, जो कर्नाटका का रीजन है वहाँ पे नाइनटीन एटीज़ में। तो यहाँ पे भी क्या करा था लोगों ने, चिपको मूवमेंट से ही ऐसा प्रेरित होकर वो सारा जो अवेयरनेस है डिफोरेस्टेशन को लेके, सस्टेनेबल फॉरेस्ट्री प्रैक्टिसेस को लेके, वो ज़्यादा बढ़ाया था वहाँ के लोगों में कि भैया हमें इस तरीके की जो प्रैक्टिसेस है उनको अपनाना चाहिए। Then is Silent Valley movement. यहाँ पे भी कॉन्जर्वेटिव तरीके हैं जो किस तरीके से बचाया जा सकता है, तो वो सारी चीज़ों को अडॉप्ट किया गया, अवेयरनेस रेज किया गया और इन्होंने जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक डेवलपमेंट हो रहा था Silent Valley National Park in Kerala, तो उसको रोकने की इन्होंने बात की। बोलते कि भाई इससे क्या होगा, प्रॉब्लम्स अराइज होंगी, बहुत सारी स्पीसीज हैं जो उनके अंदर भी, और यहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है उसके अंदर भी एक डिस्टर्बेंस आ जाएगा, तो इसलिए we just you know oppose this जो भी आपका एक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहा था रिगार्डिंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक डेवलपमेंट। फिर जब भी हम ट्राइबल कम्युनिटीज़ की या फिर डिफरेंट ग्रुप्स की बात करते हैं तो बिश्नोई कम्युनिटी का नाम ज़रूर आता है। ये लोग बहुत ही ज़्यादा कनेक्टेड हैं ट्रीज़ के साथ या फिर एनिमल्स के साथ, मतलब बहुत ज़्यादा कनेक्शन है इनका नेचर के साथ। तो इन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा अपने इन्वायरमेंटलिस्ट मूवमेंट्स निकाले, एक्टिविज्म में इन्होंने बहुत पार्ट लिया to save the environment. Amrita Devi का नाम आता है जब भी हम बिश्नोई कम्युनिटी की या फिर जनरली बात करते हैं इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन, अ, जो भी करने वाले लोग हैं उनके। देन इज नर्मदा बचाओ आंदोलन। तो यहाँ पे क्या हुआ था नाइनटीन एटीज़ में, लार्जेस्ट ऐसा, अ, लार्ज डैम्स बन रहे थे नर्मदा रिवर पे, जो कि था सरदार सरोवर डैम। वहाँ पे एक जो एक्टिविस्ट थी मेधा पाटकर, उन्होंने बोला कि भाई ये लोकल कम्युनिटीज़ कहाँ जाएंगी, ये जो आप इतना बड़ा डैम बना रहे हैं वो तो हमें समझ आ गया, एक तो आप यहाँ की स्पीसीज को इफेक्ट कर रहे हैं, द सेकेंड इज कि जो इतने लोग यहाँ रह रहे थे अब ये कहाँ जाके रहेंगे। तो वो जो पूरा एक आंदोलन हुआ वहाँ पे, दैट इज कॉल्ड नर्मदा बचाओ आंदोलन। तो जब इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आने लगी नेचर को लेके, बहुत सारे प्रॉब्लम्स जब अराइज होती हैं, तो उसको डील करने के लिए हमारा आता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में तो पहले इतने केसेस पड़े हैं और सारे हाई कोर्ट्स में भी इतने केस पड़े हैं, तो नेचर की जो चीज़ें हैं उनको हमें इंस्टेंटली डील करना पड़ता है। तो उसके लिए हमारा क्या है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जो कि इन्वायरमेंट रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको डील करता है। तो ये 2010 में आया था and India is the third country जिसने नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को अडॉप्ट किया था या फिर का इंट्रोड्यूस किया था। तो ये air pollution, water pollution, forest conservation, biodiversity, environmental concern, ऐसे ऐसे टॉपिक्स पे ये बात करते हैं। फिर आती है हमारी इन्वायरमेंटल फिलॉसफी, जिसमें सबसे पहला है इन्वायरमेंटल एथिक्स। इन्वायरमेंटल एथिक्स क्या है, एक ब्रांच है फिलॉसफी की जो कि हमें मोरल रिलेशनशिप सिखाती है ह्यूमन और इन्वायरमेंट के बीच की भैया देखो इन्वायरमेंट का और ह्यूमंस का एक बहुत ही डीपली कनेक्शन है और ह्यूमंस को गाइड भी करता है नेचर, तो इसलिए we have to protect that and इसको ही बोलते हैं हम इन्वायरमेंटल एथिक्स। फिर role of religion in environment conservation.
कि किस तरीके से रिलीजन रोल प्ले करता है। कोई भी रिलीजन हो वो हमेशा एक एटीट्यूड ऐसा हमें डेवलप करने को बोलती है कि भाई किसी को मत दुख पहुंचाओ, हर किसी को प्यार करो, प्लांट्स, नेचर या फिर किसी भी चीज़ जिसमें जान है उसको प्रेम करना चाहिए। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ना, एथिकल एस्पेक्ट है, जो क्रिएशनल रिस्पेक्ट है, स्पिरिचुअल कनेक्शन है, वो रिलीजन से आता है। फिर है कल्चरल प्रैक्टिसेस, जिस कल्चर में हम पले बड़े हैं। अगर हमें देखो हमारे कल्चर में क्या होता है, जैसा कि हम बचपन से ही अगर हमारा बुक्स को पैर लग जाता है तो हम कितना भागे से छूते हैं, वहीं वेस्टर्न वर्ल्ड में लोग नहीं छूते तो क्या उनको पाप नहीं चढ़ता? तो वही चीज़ है कि जिस इन्वायरमेंट में हम पले बड़े हैं ना, वैसे ही हम प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करते हैं। हमारे घरों पे तुलसी माता को पूजा जाता है तो वो प्रैक्टिसेस हमारे बीच में हैं, हम इतना रिस्पेक्ट से देखते हैं तुलसी प्लांट को। ऐसे बहुत सारे प्लांट्स हैं, पीपल ट्री, बेनियन ट्री, तो ऐसे हमारे प्लांट्स को पूजा जाता है, हमारा बड़ा कनेक्शन है, सूर्य देवता की हम पूजा करते हैं। तो इस तरीके से जो इन्वायरमेंट और ह्यूमन है उसके बीच कनेक्शंस रहे हैं थ्रू कल्चरल प्रैक्टिसेस ऑल्सो। अब डिस्कस करते हैं कुछ अवेयरनेस प्रोग्राम्स के बारे में और कुछ केस स्टडीज़। तो सबसे पहला है सीएनजी व्हीकल्स इन दिल्ली। तो दिल्ली का आप सबको पता है कि कितना पॉल्यूशन होता है, तो उसकी वजह से यहाँ पे बोला गया है कि भैया सीएनजी व्हीकल्स लेके आइए ताकि थोड़ा प्रदूषण कम हो। सेकेंड इज स्वच्छ भारत अभियान। स्वच्छ भारत अभियान को 2 अक्टूबर 2014 में गांधी जयंती वाले दिन इंट्रोड्यूस किया गया था। ये पूरे इंडिया में लॉन्च किया गया था ताकि हम क्लीनिनेस कैंपेन्स हैं जो उनको स्टार्ट कर सकें। Then is national environmental awareness campaign. यहाँ बात की जाती है इन्वायरमेंटल अवेयरनेस को प्रमोट करने की और फोस्टर करने की एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी नेचर के टुवर्ड्स। इसको लॉन्च किया था ministry of environment, forest and climate change ने। Next is national green corps. तो इसको ministry of environment, forest and climate change ने ही लॉन्च किया था 2001 में। तो ये ट्राई करते हैं कि जो स्कूल चिल्ड्रन हैं उनके अंदर हम अवेयरनेस रेज करें, क्योंकि यही आगे जो आने वाला भविष्य है इनको पता होना चाहिए कि कैसे रिसोर्सेज को यूज़ करना है। Then is eco club programme. ये भी ऐसा ही स्कूल और एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में प्रमोट किया गया था एक प्रोग्राम जहाँ पे हम इन्वायरमेंटल जो चीज़ें हैं, अवेयरनेस है, कंजर्वेशन, सस्टेनेबिलिटी, इन चीज़ों की बात करते हैं और स्टूडेंट्स को एंगेज करने का हम मुद्दा लेते हैं यहाँ पे कि भैया सस्टेनेबल चीज़ों को अडॉप्ट कीजिए and go for green. All right, so this was all about your syllabus. तो यहाँ पे आपका सिलेबस कंप्लीट होता है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। And as per my promise मैंने आज ही कर दिया, आपका एग्जाम 11 को है। तो जैसे कि मैंने अपना प्रॉमिस पूरा किया, आई कंप्लीटेड योर सिलेबस, तो आपको भी अपना प्रॉमिस पूरा करना है। You have to complete 500 likes on this video and also subscribe the channel and please give your feedbacks. अच्छा लगा अच्छा बताओ, कोई कमी लगी वो भी बताओ। Your feedbacks are very much appreciated है। All right, so I meet you in the next video. Till then take care, stay happy, stay healthy.